नमस्कार। Katha Kahaani Kavya में आपका स्वागत है। आइए हमारे साथ इस साहित्यिक सफर पर। मेरा नाम है मनीषा और हमारी आज की कहानी है मुंशी प्रेमचंद के उपन्यास सेवा सदन का पांचवा भाग। चौथे भाग में आपने सुना कैसे वकील पदम सिंह के यहाँ से निकाले जाने के बाद सुमन भोली के यहाँ पहुंच गई। फिर भोली ने चिकनी चुपड़ी बातों से सुमन को ऐसा बहलाया कि वो सब छोड़कर इसके साथ रहने के लिए राजी भी हो गई और अपनी संगीत शिक्षा के लिए भी मान गई। उधर पदम सिंह को सुमन को निकालने के बाद ग्लानि हुई। दफ्तर में भी उनके साथियों और अन्य कर्मचारियों के व्यवहार में उन्हें अजीब सी तब्दीली नजर आई जो उन्हें घृणित मालूम होती थी। उनका भतीजा सदन सिंह घर से भागकर उनके पास आ गया और एक दिन वह गजाधर से मिलकर सारे संदेह मिटाकर यह जान सकते में आ गए कि गजाधर के कान भरने वालों में उनके मित्र विट्ठल दास का हाथ था। शायद इसलिए क्योंकि उन्हें पदम सिंह के घर पर होली पर हुए होली के नाच गाने से आपत्ति थी, लेकिन उन्हें वजह साफ तौर पर पता नहीं थी। अब आगे। दूसरे दिन पदम सिंह सदन को लेकर किसी स्कूल में दाखिला कराने चले, किंतु जहां गए साफ जवाब मिला, स्थान नहीं है। शहर में बारह पाठशालाएं थी, लेकिन सदन के लिए कहीं स्थान न था। शर्मा जी ने विवश होकर निश्चय किया कि मैं स्वयं पढ़ाऊंगा। प्रातःकाल तो मुवक्किलों के मारे अवकाश नहीं मिलता, कचहरी से आकर पढ़ाते, किंतु एक ही सप्ताह में हिम्मत हार बैठे। कहाँ कचहरी से आकर पत्र पढ़ते थे, कभी हारमोनियम बजाते, कहाँ अब एक बूढ़े तोते को रटाना पड़ता था। वह बारंबार झुंझलाते। उन्हें मालूम होता कि सदन मंद बुद्धि है। यदि वह कोई पढ़ा हुआ शब्द पूछ बैठता तो शर्मा जी झल्ला पड़ते। वह स्थान उलट पलट कर दिखाते जहां वह शब्द प्रथम आया था, फिर प्रश्न करते और सदन ही से उस शब्द का अर्थ निकलवाते। इस उद्योग में काम कम होता था, किंतु उलझन बहुत थी। सदन भी उनके सामने पुस्तक खोलते हुए डरता। वह पछताता कि कहाँ से कहाँ यहाँ आ गया, इससे तो गांव ही अच्छा था। चार पंक्तियां पढ़ाएंगे लेकिन घंटों बिगड़ेंगे। पढ़ा चुकने के बाद शर्मा जी कुछ थक से जाते। सैर करने को भी जी नहीं चाहता।
उन्हें विश्वास हो गया कि इस काम की क्षमता मुझमें नहीं है। मोहल्ले में एक मास्टर साहब रहते थे। उन्होंने बीस रुपए मासिक पर सदन को पढ़ाना स्वीकार कर लिया। अब यह चिंता हुई कि यह रुपए आए कहाँ से? शर्मा जी फैशनेबल आदमी थे। खर्च का पल्ला सदा दबा ही रहता। फैशन का बोझ अखरता तो अवश्य था, किंतु उसके सामने कंधा न डालते थे। बहुत देर तक एकांत में बैठे सोचते रहे, किंतु बुद्धि ने कुछ काम न किया। तब सुभद्रा के पास जाकर बोले, मास्टर बीस रुपए पर राजी है। तो क्या मास्टर ही न मिलते थे? मास्टर तो एक नहीं, सौ हैं, रुपए कहाँ हैं? रुपए भी ईश्वर कहीं से देंगे ही। मैं तो कई साल से देख रही हूँ, ईश्वर ने कभी विशेष कृपा नहीं की। बस इतना दे देते हैं कि पेट की रोटियां चल जाएं, वही तो ईश्वर हैं। तो तुम ही कोई उपाय निकालो। मुझे तो जो कुछ देते हो मत देना, बस। तुम तो जरा सी बात पर चिढ़ जाती हो। चिढ़ने की बात ही करते हो। आय व्यय तुमसे कुछ छिपा नहीं है। मैं और कितनी कहाँ से बचत निकाल दूंगी? दूध घी की तुम्हारे यहाँ नदी नहीं बहती। मिठाई मुरब्बे में कभी फफूंदी नहीं लगी। कहारिन के बिना काम चलने ही का नहीं। महाराजन का होना जरूरी है और किस खर्चे में कमी करने को कहते हो? दूध ही बंद कर दो। हाँ, बंद कर दो, मगर तुम ना पियोगे। सदन के लिए तो लेना ही होगा। शर्मा जी फिर सोचने लगे। पान तंबाकू का खर्च दस रुपए मासिक से कम न था। और भी कई छोटी छोटी मदों में कुछ न कुछ बचत हो सकती थी, किंतु उनकी चर्चा करने से सुभद्रा की अप्रसन्नता का भय था। सुभद्रा की बातों से उन्हें स्पष्ट विदित हो गया था कि इस विषय में उसे मेरे साथ सहानुभूति नहीं है। मन में बाहर के खर्च का लेखा जोड़ने लगे। अंत में बोले, क्यों? रोशनी और पंखे के खर्च में कुछ किफायत हो सकती है? हाँ, हो सकती है। रोशनी की क्या आवश्यकता है? सांझ ही से बिछावन पर पड़ रहे हैं। यदि कोई मिलने मिलाने आएगा तो आप ही चिल्लाकर चला जाएगा या घूमने निकल गए। नौ बजे लौट कर आए और पंखा तो हाथ से भी जला जा सकता है। क्या जब बिजली नहीं थी तो लोग गर्मी के मारे बावले हो जाते थे? घोड़े के रातिब में कमी कर दूं? हाँ, यह दूर की सूझी। घोड़े की रातिब दिया ही क्यों जाए? घास काफी है। यही ना होगा कि कोल्हे पर हड्डियां निकल आएंगी। किसी तरह मर जी कर कचहरी तक ले ही जाएगा। यह तो कोई नहीं कहेगा कि वकील साहब के पास सवारी नहीं है।
लड़कियों की पाठशाला को दो रुपये मासिक चंदा देता हूँ। नौ रुपये क्लब का चंदा है। तीन रुपये मासिक अनाथालय को देता हूँ। ये सब चंदे बंद कर दूँ तो कैसा हो? बहुत अच्छा होगा। संसार की रीति है कि पहले अपने घर में दिया जलाकर मस्जिद में जलाते हैं। शर्मा जी सुभद्रा की व्यंग्यपूर्ण बातों को सुन सुनकर मन में झुंझला रहे थे, पर धीरज के साथ बोले, इस तरह कोई पंद्रह रुपए मासिक तो मैं दूँगा, शेष पाँच रुपए का बोझ तुम्हारे ऊपर है। मैं हिसाब किताब नहीं पूछता, किसी तरह संख्या पूरी करो। हाँ हो जाएगा, कुछ कठिन नहीं है। भोजन एक ही समय बने, दोनों समय बनाने की ज़रूरत क्या है? संसार में करोड़ों आदमी एक ही समय खाते हैं, किंतु बीमार या दुबले नहीं होते। शर्मा जी अधीर हो गए। घर की लड़ाई से उनका हृदय कांपता था, पर यह चोट न सही गई। बोले, तुम क्या चाहती हो कि सदन के लिए मास्टर ना रखा जाए और वह यूँ ही अपना जीवन नष्ट करे? चाहिए तो यह था कि तुम मेरी सहायता करती, उल्टे और जी जला रही हो। सदन मेरे उसी भाई का लड़का है जो अपने सिर पर आटे दाल की गठरी लाद कर मुझे स्कूल में दाखिल कराने आए थे। मुझे वह दिन भूले नहीं है। उनके उस प्रेम का स्मरण करता हूँ तो जी चाहता है कि उनके चरणों पर घिरकर घंटों रोऊं। तुम्हें अब अपनी रोशनी और पंखे के खर्च में, पान तंबाकू के खर्च में, घोड़े साइज़ के खर्च में किफ़ायत करना भारी मालूम होता है। किंतु भैया मुझे वार्निश वाले जूते पहनाकर आप नंगे पाँव रहते थे। मैं रेशमी कपड़े पहनता था, वे फटे कुर्ते पर ही काटते थे। उनके उपकारों और भलाइयों का इतना भारी बोझ मेरी गर्दन पर है कि मैं इस जीवन में उससे मुक्त नहीं हो सकता। सदन के लिए मैं प्रत्येक कष्ट सहने को तैयार हूँ। उसके लिए यदि मुझे पैदल कचहरी जाना पड़े, उपवास करना पड़े, अपने हाथों से उसके जूते साफ़ करना पड़े, तब भी मुझे इनकार न होगा। नहीं तो मुझ जैसा कृतघ्न संसार में न होगा। ग्लानि से सुभद्रा का मुख कमल कुमला गया। यद्यपि शर्मा जी ने वे बातें सच्चे दिल से कही थी, पर उसने समझा कि वह मुझे लज्जित करने के निमित्त से कही गई हैं। सिर नीचा करके बोली तो मैंने ये कब कहा कि सदन के लिए मास्टर न रखा जाए? जो काम करना है उसे कर डालिए, जो कुछ होगा देखा जाएगा। जब दादाजी ने आपके लिए इतने कष्ट उठाए हैं तो यही उचित है कि आप भी सदन के लिए कोई बात उठाना रखें। मुझसे जो कुछ करने को कहिए, वह करूँ। आपने अब तक कभी इस विषय पर ज़ोर नहीं दिया था, इसीलिए मुझे यह भ्रम हुआ कि यह कोई आवश्यक खर्च नहीं है। आपको पहले ही दिन से मास्टर का प्रबंध करना चाहिए था। इतने आगे पीछे का क्या काम था?
अब तक तो यह थोड़ा बहुत पढ़ भी चुका होता। इतनी उम्र गंवाने के बाद जब पढ़ाने का विचार किया है तो उसका एक दिन भी व्यर्थ न जाना चाहिए। सुभद्रा ने तत्क्षण अपनी लज्जा का बदला ले लिया। पंडित जी को अपनी भूल स्वीकार करनी पड़ी। यदि अपना पुत्र होता तो उन्होंने कदापि इतना सोच विचार न किया होता। सुभद्रा को अपने प्रतिवाद पर खेद हुआ। उसने पान लगाकर शर्मा जी को दिया। यह मानो संधि पत्र था। शर्मा जी ने पान ले लिया। संधि स्वीकृत हो गई। जब वह चलने लगे तो सुभद्रा ने पूछा, कुछ सुमन का पता चला? कुछ भी नहीं। न जाने कहाँ गायब हो गई। गजाधर भी नहीं दिखाई दिया। सुनता हूँ घर बार छोड़कर किसी तरफ़ निकल गया है। दूसरे दिन से मास्टर साहब सदन को पढ़ाने लगे। नौ बजे वह पढ़ाकर चले जाते, तब सदन स्नान भोजन करके सोता। अकेले उसका जी बहुत घबराता। कोई संगी न साथी, न कोई हँसी न दिल लगी, कैसे जी लगे। हाँ, प्रातःकाल थोड़ी सी कसरत कर लिया करता था। इसका उसे व्यसन था। अपने गाँव में उसने एक छोटा सा अखाड़ा बनवा रखा था। यहाँ अखाड़ा तो न था, कमरे ही में दंड कर लेता। शाम को शर्मा जी उसके लिए फिटन तैयार करा देते। तब सदन अपना सूट पहनकर गर्व के साथ फिटन पर सैर करने निकलता। शर्मा जी पैदल घुमा करते थे। वह पार्क या छावनी की ओर जाते, किंतु सदन उस तरफ़ न जाता। वायु सेवन में जो एक प्रकार का दार्शनिक आनंद होता है, उसका उसे क्या ज्ञान? शुद्ध वायु की सुखद शीतलता, हरे भरे मैदानों की विचारोत्पादक निर्जनता और सुरम्य दृश्यों की आनंदमय निस्तब्धता, उसमें इनके रसास्वादन की योग्यता न थी। उसका यौवन काल था, जब बनाव सिंगार का भूत सिर पर सवार रहता है। वह अत्यंत रूपवान, सुगठित, बलिष्ठ युवक था। देहात में रहा, न पढ़ना, न लिखना, न मास्टर का भय, न परीक्षा की चिंता। सेरों दूध पीता था। घर की भैंसें थी, घी के लौंदे के लौंदे उठाकर खा जाता। उस पर कसरत का शौक। शरीर बहुत सुडौल निकल आया था। छाती चौड़ी, गर्दन तनी हुई। ऐसा जान पड़ता था मानो देह में इगुर भरा हुआ है। उसके चेहरे पर वह गंभीरता और कोमलता न थी जो शिक्षा और ज्ञान से उत्पन्न होती है। उसके मुख से वीरता और उद्दंडता झलकती थी। आँखें मतवाली, सतेज और चंचल थी। वह बाग का कलमी पौधा नहीं, वन का सुदृढ़ वृक्ष था।
निर्जन पार्क या मैदान में उस पर किसकी निगाह पड़ती? कौन उसके रूप और यौवन को देखता? इसीलिए वह कभी दाल मंडी की तरफ जाता, कभी चौक की तरफ। उसके रंग रूप ठाट बाट पर बूढ़े जवान सबकी आंखें उठ जाती। युवक उसे ईर्ष्या से देखते, बूढ़े स्नेह से। लोग राह चलते चलते उसे एक आंख देखने के लिए ठिठक जाते। दुकानदार समझते कि यह किसी रईस का लड़का है। इन दुकानों के ऊपर सौंदर्य का बाजार था। सदन को देखते ही उस बाजार में एक हलचल मच जाती। वैश्याएं छज्जों पर आकर खड़ी हो जाती और प्रेम कटाक्ष के बाण उस पर चलाती। देखें, यह बहका हुआ कबूतर किस छतरी पर उतरता है, यह सोने की चिड़िया किस जाल में फंसती है। सदन में वह विवेक तो था नहीं जो सदाचरण की रक्षा करता है। उसमें वह आत्मसम्मान भी नहीं था जो आंखों को ऊपर नहीं उठने देता। उसकी फिटन बाजार में बहुत धीरे धीरे चलती। सदन की आंखें उन्हीं रमणियों की ओर लगी रहती। यौवन के पूर्व काल में हम अपनी कुवासनाओं के प्रदर्शन पर गर्व करते हैं, उत्तर काल में अपने सद्गुणों के प्रदर्शन पर। सदन अपने को रसिया दिखाना चाहता था, प्रेम से अधिक बदनामी का आकांक्षी था। इस समय यदि उसका कोई अभिन्न मित्र होता तो सदन उससे अपने कल्पित दुष्प्रेम की विस्तृत कथाएं वर्णन करता। धीरे धीरे सदन के चित्त की चंचलता यहाँ तक बढ़ी कि पढ़ना लिखना सब छूट गया। मास्टर आते और पढ़ाकर चले जाते, लेकिन सदन को उनका आना बहुत बुरा मालूम होता। उसका मन हर घड़ी बाजार की ओर लगा रहता, वही दृश्य आंखों में फिरा करते, रमणियों के हाव भाव और मृदु मुस्कान के स्मरण में मगन रहता। इस भांति दिन काटने के बाद ज्यों ही शाम होती, वह बन ठन कर दाल मंडी की ओर निकल जाता। अंत में इस कुप्रवृत्ति का वही फल हुआ जो सदैव हुआ करता है। तीन चार मास में उसका संकोच उड़ गया। फिटन पर दो आदमी दूतों की तरह उसके सिर पर सवार रहते, इसीलिए वह इस बाग के फूलों में हाथ लगाने का साहस न कर सकता था। वह सोचने लगा कि किसी भांति इन दूतों से गला छुड़ाऊं। सोचते सोचते उसे एक उपाय सूझ गया। एक दिन उसने शर्मा जी से कहा, चाचा, मुझे एक अच्छा सा घोड़ा ले दीजिए। फिटन पर अपाहिजों की तरह बैठे रहना कुछ अच्छा नहीं मालूम होता। घोड़े पर सवार होने से कसरत भी हो जाएगी और मुझे सवारी का अभ्यास भी हो जाएगा।
जिस दिन से सुमन गई थी, शर्मा जी कुछ चिंतातुर रहा करते थे। मुवक्किल लोग कहते कि आजकल इन्हें न जाने क्या हो गया है, बात बात पर झुंझला जाते हैं। हमारी बात ही न सुनेंगे तो बहस क्या करेंगे? जब हमको मेहनताना देना है तो क्या यही एक वकील हैं? गली गली तो मारे मारे फिरते हैं। इससे शर्मा जी की आमदनी दिन प्रतिदिन कम होती जाती थी। यह प्रस्ताव सुनकर चिंतित स्वर में बोले, अगर इसी घोड़े पर जीन खिंचा लो तो कैसा हो? दो चार दिन में निकल जाएगा। जी नहीं, बहुत दुर्बल है, सवारी में न ठहरेगा, कोई चाल भी तो नहीं, न कदम न सरपट। कचहरी से थका मांदा आएगा तो क्या चलेगा? शर्मा जी ने चाहा कि इस तरह बात टाल दूं। मामूली घोड़ा भी ढाई तीन सौ से कम में न मिलेगा, उस पर कम से कम पच्चीस रुपये मासिक खर्च अलग। इस समय वह इतना खर्च उठाने में समर्थ न थे, किंतु सदन कब मानने वाला था। नित्य प्रति उनसे तकाजा करता, यहाँ तक कि दिन में कई बार टोकने की नौबत आ पहुंची। शर्मा जी उसकी सूरत देखते ही सूख जाते। यदि उससे अपनी आर्थिक दशा साफ साफ कह देते तो सदन चुप हो जाता, लेकिन अपनी चिंताओं की राम कहानी सुनाकर वह उसे कष्ट में नहीं डालना चाहते थे। सदन ने अपने दोनों साइसों से कह रखा था कि कहीं घोड़ा बिकाऊ हो तो हमसे कहना। साइसों ने दलाली के लोभ से दत्तचित्त होकर तलाश की, घोड़ा मिल गया। डिगवी नाम के एक साहब विलायत जा रहे थे, उनका घोड़ा बिकने वाला था। सदन खुद गया, घोड़े को देखा, उस पर सवार हुआ, चाल देखी, मोहित हो गया। शर्मा जी से आकर कहा, चलिए घोड़ा देख लीजिए, मुझे बेहद पसंद है। शर्मा जी को अब भागने का कोई रास्ता न रहा। जाकर घोड़े को देखा, डिगवी साहब से मिले, दाम पूछे, उन्होंने चार सौ रुपये मांगे, इससे कौड़ी कम नहीं। अब इतने रुपए कहाँ से आए? घर में अगर सौ दो रुपए थे तो वह सुभद्रा के पास थे, और सुभद्रा से इस विषय में शर्मा जी को सहानुभूति की लेश मात्र भी आशा न थी। उपकारी बैंक के मैनेजर बाबू चारू चंद्र से उनकी मित्रता थी, उनसे उधार लेने का विचार किया, लेकिन आज तक शर्मा जी को ऋण मांगने का अवसर नहीं पड़ा था। बार बार इरादा करते और फिर हिम्मत हार जाते, कहीं वह इनकार कर दें तब।
इस इनकार का भीषण भय उन्हें सता रहा था। वह यह बिल्कुल न जानते थे कि लोग कैसे महाजनों पर अपना विश्वास जमा लेते हैं। कई बार कलम दवात लेकर रुक्का लिखने बैठे, किंतु लिखें क्या यह न सूझा। इस बीच में सदन डिगवी साहब के यहाँ से घोड़ा ले आया। जीन साज का मूल्य पचास रुपये और हो गया। दूसरे दिन रुपए चुका देने का वादा हुआ। केवल रात भर की मोहलत थी। प्रातःकाल रुपए देना परमावश्यक था। शर्मा जी की हैसियत के आदमी के लिए इतने रुपए का प्रबंध करना कोई मुश्किल न था, किंतु उन्हें चारों ओर अंधेरा दिखाई देता था। उन्हें आज अपनी क्षुद्रता का ज्ञान हुआ। जो आदमी कभी पहाड़ पर नहीं चढ़ा, उसका सिर एक छोटे से टीले पर भी चक्कर खाने लगता है। इस दुर्वस्था में सुभद्रा के सिवाय उन्हें कोई अवलंब न सूझा। उसने उनकी रोनी सूरत देखी तो पूछा, आज इतने उदास क्यों हो? जी तो अच्छा है। शर्मा जी ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, हाँ जी तो अच्छा है। तो चेहरा क्यों उतरा है? क्या बताऊं, कुछ कहा नहीं जाता। सदन के मारे परेशान हूं। कई दिन से घोड़े की रट लगाए हुए था, आज डिगवी साहब के यहाँ से घोड़ा ले आया। साढ़े चार सौ रुपए के मत्थे डाल दिया। सुभद्रा ने विस्मित होकर कहा, अच्छा यह सब हो गया और मुझे खबर ही नहीं। तुमसे कहते हुए डर मालूम होता था। डर की कौन सी बात थी? क्या मैं सदन की दुश्मन थी जो जल भुन जाती? उसके खेलने खाने के क्या दिन और आएंगे? कौन बड़ा खर्च है? तुम्हें ईश्वर कुशल से रखें, ऐसे चार पांच सौ रुपए कहाँ आएंगे और कहाँ जाएंगे? लड़के का मन तो रह जाएगा। उसी भाई का तो बेटा है जिसने आपको पाल पोस कर आज इस योग्य बनाया। शर्मा जी इस व्यंग के लिए तैयार थे, इसीलिए उन्होंने सदन की शिकायत करके यह बात छेड़ी थी। किंतु वास्तव में उन्हें सदन का यह व्यसन उतना दुखजनक नहीं मालूम होता था जितना अपनी दारुण धनहीनता। सुभद्रा की सहानुभूति प्राप्त करने के लिए उसके हृदय में बैठना जरूरी था। बोले, चाहे जो कुछ हो, मुझे तो तुमसे कहते हुए डर लगता था। मन की बात कहता हूं, लड़कों का खाना खेलना सबको अच्छा लगता है, पर घर में पूंजी हो तब।
दिन भर से इसी फिक्र में पड़ा हुआ हूं, कुछ बुद्धि काम नहीं करती। सवेरे डिग्बी साहब का आदमी आएगा, उसे क्या उत्तर दूंगा? बीमार भी पड़ जाता तो एक बहाना मिल जाता। तो यह कौन सी मुश्किल बात है? सवेरे चादर ओढ़कर लेटे रहिएगा, मैं कह दूंगी कि आज तबीयत अच्छी नहीं है। शर्मा जी हंसी को रोक न सके। इस व्यंग में कितनी निर्दयता, कितनी विरक्ति थी। बोले, अच्छा मान लिया कि आदमी कल लौट गया, लेकिन परसों तो डिग्बी साहब जाने वाले ही हैं, कल कोई ना कोई फिक्र करनी ही पड़ेगी। तो यही फिक्र आज क्यों नहीं कर डालते? भाई चिढ़ाओ मत, अगर मेरी बुद्धि काम करती तो तुम्हारी शरण क्यों आता? चुपचाप काम न कर डालता। जब कुछ नहीं बन पड़ा है तब तुम्हारे पास आया हूं, बताओ क्या करूं? मैं क्या बताऊं? आपने तो वकालत पढ़ी है, मैं तो मिडिल तक भी नहीं पढ़ी, मेरी बुद्धि यहाँ क्या काम देगी? इतना जानती हूं कि घोड़े को द्वार पर हिनहिनाते सुनकर बैरियों की छाती धड़क जाएगी। जिस वक्त आप सदन को उस पर बैठे देखेंगे तो आंखें तृप्त हो जाएंगी। वही तो पूछता हूं कि यह अभिलाषाएं कैसे पूरी हों। ईश्वर पर भरोसा रखिए, वह कोई ना कोई जुगत निकालेगा ही। तो तुम ताने देने लगी। इसके सिवाय मेरे पास और है ही क्या? अगर आप समझते हो कि मेरे पास रुपए होंगे तो यह आपकी भूल है। मुझे हेर फेर करना नहीं आता। संदूक की चाबी लीजिए, सौ सवा सौ रुपए पड़े हुए हैं, निकाल ले जाइए। बाकी के लिए और कोई फिक्र कीजिए। आपके कितने ही मित्र हैं, क्या दो चार सौ रुपए का प्रबंध नहीं कर देंगे? यद्यपि पदम सिंह यही उत्तर पाने की आशा रखते थे, पर इसे कानों से सुनकर वह अधीर हो गए। गांठ जरा भी हल्की न पड़ी। चुपचाप आकाश की ओर ताकने लगे जैसे कोई अथाह जल बहा जाता हो। सुभद्रा संदूक की चाबी देने को तैयार तो थी, लेकिन संदूक में सौ रुपए की जगह पूरे पांच सौ रुपए बटुए में रखे हुए थे। यह सुभद्रा की दो साल की कमाई थी। इन रुपयों को देख देख सुभद्रा फूली न समाती थी। कभी सोचती, अब की घर चलूंगी तो भाभी के लिए अच्छा सा कंगन लेती चलूंगी और गांव की सब कन्याओं के लिए एक एक साड़ी। कभी सोचती, यहीं कोई काम पड़ जाए और शर्मा जी रुपए के लिए परेशान हो तो मैं चट निकाल कर दे दूंगी। वह कैसे प्रसन्न होंगे, चकित हो जाएंगे। साधारणतः युवतियों के हृदय में ऐसे उदार भाव नहीं उठा करते। वह रुपए जमा करती हैं अपने गहनों के लिए। लेकिन सुभद्रा बड़े धनी घर की बेटी थी, गहनों से मन भरा हुआ था।
उसे रुपयों का जरा भी लोभ न था। हाँ, एक ऐसे अनावश्यक कार्य के लिए उन्हें निकालने में कष्ट होता था, पर पंडित जी की रोनी सूरत देखकर उसे दया आ ही गई। बोली, आपने बैठे बिठाए यह चिंता अपने सिर ली। सीधी सी तो बात थी, कह देते भाई रुपए नहीं है, तब तक किसी तरह काम चलाओ। इस तरह मन बढ़ाना कौन सी अच्छी बात है? आज घोड़े की जिद है, कल मोटर कार की धुन होगी, तब क्या कीजिएगा? माना कि दादाजी ने आपके साथ बड़े अच्छे सलूक किए हैं, लेकिन सब काम अपनी हैसियत देखकर ही किए जाते हैं। दादाजी यह सुनकर आपसे खुश न होंगे। यह कहकर वह चमक कर उठी और संदूक में से रुपयों की पाँच पोटलियाँ निकाल लाई। उन्हें पति के सामने पटक दिया और कहा, यह लीजिए पांच सौ रुपये हैं, जो चाहे कीजिए। रखे रहते तो आप ही के काम आते, पर ले जाइए। किसी भांति आपकी चिंता तो मिटे। अब संदूक में फूटी कौड़ी भी नहीं है। पंडित जी ने हक बका कर रुपयों की ओर कातर नेत्रों से देखा पर उन पर टूटे नहीं। मन का बोझ हल्का अवश्य हुआ। चेहरे से चित्त की शांति झलकने लगी, किंतु वह उल्लास, वह विह्वलता जिसकी सुभद्रा को आशा थी, दिखाई न दी। एक ही क्षण में वह शांति की झलक भी मिट गई। खेद और लज्जा का रंग प्रकट हुआ। इन रुपयों में हाथ लगाना उन्हें अतीव अनुचित प्रतीत हुआ। सोचने लगे, मालूम नहीं सुभद्रा ने किस नीयत से यह रुपए बचाए थे, मालूम नहीं इनके लिए कौन कौन से कष्ट सहे थे। सुभद्रा ने पूछा, सेठ का धन पाकर भी प्रसन्न नहीं हुए? शर्मा जी ने अनुग्रह पूर्ण दृष्टि से देखकर कहा, क्या प्रसन्न हूं? तुमने नाहक ये रुपए निकाले। मैं जाता हूं, घोड़े को लौटा देता हूं। कह दूंगा सितारा पेशानी है या कोई दोष लगा दूंगा, सदन को बुरा लगेगा। इसके लिए क्या करूं? यदि रुपए देने से पहले सुभद्रा ने यह प्रस्ताव किया होता तो शर्मा जी बिगड़ जाते, इसे सज्जनता के विरुद्ध समझते और सुभद्रा को आड़े हाथों लेते। पर इस समय सुभद्रा के आत्मोत्सर्ग ने उन्हें वशीभूत कर लिया था। समस्या यह थी कि घर में सज्जनता दिखाएं या बाहर। उन्होंने निश्चय किया कि घर में इसकी आवश्यकता है, किंतु हम बाहर वालों की दृष्टि में मान मर्यादा बनाए रखने के लिए घर वालों की कब परवाह करते हैं।
सुभद्रा विस्मित होकर बोली, यह क्या? इतनी जल्दी काया पलट हो गई? जानवर लेकर उसे लौटा दोगे तो क्या बात रह जाएगी? यदि डिग्बी साहब फेर भी लें तो यह उनके साथ कितना अन्याय है। वह बेचारे विलायत जाने के लिए तैयार बैठे हैं। उन्हें यह बात कितनी अखरेगी? नहीं, ये छोटी सी बात है। रुपए ले जाइए, दे दीजिए। रुपया इन्हीं दिनों के लिए तो जमा किया जाता है। मुझे इनकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं सहर्ष दे रही हूँ। यदि ऐसा ही है तो मेरे रुपए फेर दीजिएगा, ऋण समझ कर ले लीजिए। बात वही थी, पर जरा बदले हुए रूप में शर्मा जी ने प्रसन्न होकर कहा, हाँ, इस शर्त पर ले सकता हूँ। मासिक किश्त बांधकर अदा करूँगा। प्राचीन ऋषियों ने इंद्रियों का दमन करने के दो साधन बताए हैं, एक राग, दूसरा वैराग्य। पहला साधन अत्यंत कठिन और दुस्साध्य है, लेकिन हमारे नागरिक समाज ने अपने मुख्य स्थानों पर मीना बाजार सजाकर इसी कठिन मार्ग को ग्रहण किया है। उसने गृहस्थी को कीचड़ का कमल बनाना चाहा है। जीवन की भिन्न भिन्न अवस्थाओं में भिन्न भिन्न वासनाओं का प्राबल्य रहता है। बचपन मिठाइयों का समय है, बुढ़ापा लोभ का, यौवन प्रेम और लालसाओं का समय है। इस अवस्था में मीना बाजार की सैर मन में विप्लव मचा देती है। जो सुदृढ़ हैं, लज्जाशील या भावशून्य, वे संभल जाते हैं, शेष फिसलते हैं और गिर पड़ते हैं। शराब की दुकानों को हम बस्ती से दूर रखने का यत्न करते हैं। जुआ खाने में भी हम घृणा करते हैं, लेकिन वैश्याओं की दुकानों को हम सुसज्जित कोठों पर चौक बाजारों में ठाठ से जाते हैं। यह पापोत्तेजना नहीं तो और क्या है? बाजार की साधारण वस्तुओं में कितना आकर्षण है। हम उन पर क्यों लट्टू हो जाते हैं और कोई आवश्यकता न होने पर भी उन्हें ले लेते हैं? तब वह कौन सा हृदय है जो रूप राशि जैसे अमूल्य रत्न पर मर न मिटेगा? क्या हम इतना भी नहीं जानते? विपक्षी कहता है यह व्यर्थ की शंका है। सहस्त्रों युवक नित्य शहरों में घूमते रहते हैं, किंतु उनमें से बिरले ही कोई बिगड़ता है। वह मानव पतन का प्रत्यक्ष प्रमाण चाहता है, किंतु उसे मालूम नहीं कि वायु की भांति दुर्बलता भी एक अदृश्य वस्तु है, जिसका ज्ञान उसके कर्म से ही हो सकता है।
हम इतने निर्लज्ज, इतने साहस रहित क्यों हैं? हमें आत्मगौरव का इतना भाव क्यों है? हमारी निर्जीवता का क्या कारण है? वह मानसिक दुर्बलता के लक्षण हैं। इसीलिए आवश्यक है कि इन विष भरी नागिनों को आबादी से दूर किसी पृथक स्थान में रखा जाए। तब उन निंद्य स्थानों की ओर सैर करने को जाते हुए हमें संकोच होगा। यदि वे आबादी से दूर हों और वहां घूमने के लिए किसी बहाने की गुंजाइश न हो तो ऐसे बहुत कम बेहया आदमी होंगे जो इस मीना बाजार में कदम रखने का साहस कर सकें। कई महीने बीत गए। वर्षा काल आ पहुंचा। मेलों ठेलों की धूम मच गई। सदन बाकी सज धज बनाए मनचले घोड़े पर चारों ओर घूमा करता। उसके हृदय में प्रेम लालसा की एक आग सी जलती रहती थी। अब वह इतना निशंक हो गया था कि दाल मंडी में घोड़े से उतरकर तंबोलियों की दुकानों पर पान खाने बैठ जाता। वे समझते यह कोई बिगड़ा हुआ रईस ज्यादा है। उससे रूप हाट की नई नई घटनाओं का वर्णन करते। गाने में कौन सी अच्छी है और कौन सुंदरता में अद्वितीय है, इसकी चर्चा छिड़ जाती। इस बाजार में नित्य यह चर्चा रहती। सदन इन बातों को चाव से सुनता। अब तक वह कुछ रसज्ञ हो गया था। पहले जो गजलें निरर्थक मालूम होती थी, उन्हें सुनकर अब उसके हृदय का एक एक तार सितार की भांति गूंजने लगता था। संगीत के मधुर स्वर उसे उन्मत्त कर देते। बड़ी कठिनता से वह अपने को कोठों पर चढ़ने से रोक सकता। पदम सिंह सदन को फैशनेबल तो बनाना चाहते थे, लेकिन उसका बांकपन उनकी आंखों में खटकता था। वह नित्य वायु सेवन करने जाते, पर सदन उन्हें पार्क या मैदान में कभी नहीं मिलता। वह सोचते कि यह रोज कहाँ घूमने जाता है, कहीं उसे दाल मंडी की हवा तो नहीं लगी। उन्होंने दो तीन बार सदन को दाल मंडी में खड़े देखा। उन्हें देखते ही सदन झट एक दुकान पर बैठ जाता और कुछ ना कुछ खरीदने लगता। शर्मा जी उसे देखते और सिर नीचा किए हुए निकल जाते। बहुत चाहते कि सदन को इधर आने से रोकें, किंतु लज्जावश कुछ न कह सकते। एक दिन शर्मा जी सैर करने जा रहे थे कि रास्ते में दो सज्जनों से भेंट हो गई। ये दोनों म्युनिसिपैलिटी के मेंबर थे। एक का नाम था अबुल वफा, दूसरे का अब्दुल लतीफ़। ये दोनों फिटन पर सैर करने जा रहे थे। शर्मा जी को देखते ही रुक गए। अबुल वफा बोले, आइए जनाब, आप ही का जिक्र हो रहा था, आइए कुछ दूर साथ ही चलिए। शर्मा जी ने उत्तर दिया, मैं इस समय घूमा करता हूँ, क्षमा कीजिए। अजी आपसे एक खास बात करनी है, हम तो आपके दौलत खाने पर हाजिर होने वाले थे। इस आग्रह से विवश होकर शर्मा जी फिटन पर बैठे।
वह खबर सुनाए कि रूह फड़क उठे। फरमाइए तो। आपकी महाराजन सुमन बाई हो गई। वल्लाह, हम आपके नज़र इंतखाब के कायल हैं। अभी तीन चार दिनों से ही उसने दाल मंडी में बैठना शुरू किया है, लेकिन इतने में ही उसने सबका रंग मात कर दिया है। उसके सामने अब किसी का रंग ही नहीं जमता। उसके बाला खाने के सामने रंगीन मिजाजों का अंबोह जमा रहता है। मुखड़ा गुलाब है और जिस्म तपाया हुआ कुंदन। जनाब, मैं आपसे अजरुए ईमान कहता हूँ कि ऐसी दिल फरेब सूरत मैंने न देखी थी। भाई, उसे देखकर भी कोई पाक बाजी का दावा करे तो उसका मुरीद हो जाऊँ। ऐसे लाले बेबहा को गूदड़ से निकालना आप ही जैसे हुस्न शिनास का काम है। बला की ज़हीन मालूम होती है। अभी आपके यहाँ से निकले हुए पाँच छह महीने से ज़्यादा नहीं हुए होंगे, लेकिन कल उसका गाना सुना तो दंग रह गए। इस शहर में उसका सानी नहीं, किसी के गले में वह लोच और नज़ाकत नहीं। अजी जहाँ जाता हूँ उसी की चर्चा सुनता हूँ। लोगों पर जादू सा हो गया है। सुनता हूँ सेठ बलभद्र दास जी की आम दरफ्त शुरू हो गई। चलिए आज आप भी पुरानी मुलाकात ताज़ी कराइए, आपकी तुफैल में हम भी फैज़ पा जाएँगे। हम आपको खींच ले चलेंगे। इस वक्त आपको हमारी खातिर करनी होगी। पंडित जी इस समाचार को सुनकर खेद, लज्जा और ग्लानि के बोझ से इतने दब गए कि सिर भी न उठा सके। जिस बात का उन्हें भय था वह अंत में पूरी होकर ही रही। उनका जी चाहता था कि कहीं एकांत में बैठकर इस दुर्घटना की आलोचना करें और निश्चय करें कि इसका कितना भार उनके सिर पर है। इस दुराग्रह पर कुछ खिन्न होकर बोले, मुझे क्षमा कीजिए, मैं चल ना सकूँगा। क्यों? इसलिए कि एक भले घर की स्त्री को इस दशा में देखना मैं सहन नहीं कर सकता। आप लोग मन में चाहे जो कुछ समझे, किंतु उसका मुझसे केवल इतना ही संबंध है कि वह मेरी स्त्री के पास आती जाती थी। जनाब, यह पारसाई की बातें किसी और वक्त के लिए उठा रखिए। हमने इसी कूचे में उम्र काट दी है और इन रुमूज को खूब समझते हैं। चलिए, आपकी सिफारिश से हमारा भला हो जाएगा। पंडित जी से अब सब्र न हो सका। अधीर होकर बोले, मैं कह चुका हूं मैं वहां न जाऊंगा, मुझे उतर जाने दीजिए।
और हम कह चुके हैं कि ज़रूर ले चलेंगे। आपको हमारी खातिर से इतनी तकलीफ़ करनी पड़ेगी। अब्दुल लतीफ़ ने घोड़े को एक चाबुक लगाया, वह हवा हो गया। शर्मा जी ने क्रोध से कहा, आप मेरा अपमान करना चाहते हैं? जनाब, आखिर वजह भी तो कुछ होनी चाहिए। जरा देर में पहुँच जाते हैं। यह लीजिए, सड़क घूम गई। शर्मा जी समझ गए कि यह लोग इस समय मेरी आरज़ू मिन्नत पर ध्यान न देंगे। सुमन के पास जाने के बदले वह कुएँ में गिरना अच्छा समझते थे। अतएव उन्होंने अपने कर्तव्य का निश्चय कर लिया। वह उठे और वेग से चलती हुई गाड़ी से कूद पड़े। यद्यपि उन्होंने अपने को बहुत संभाला पर रुक न सके। पैर लड़खड़ा गए और वह उल्टे हुए पचास कदम तक चले गए। कई बार गिरते गिरते बचे पर अंत में ठोकर खाकर गिर ही पड़े। हाथ की कोहनियों में कड़ी चोट लगी। हाफते हाफते बेदम हो गए। शरीर पसीने में डूब गया, सिर चक्कर खाने लगा और आँखें तिलमिला गई। ज़मीन पर बैठ गए। अब्दुल लतीफ़ ने घोड़ा रोक दिया और दौड़े हुए दोनों आदमी उनके पास आए और रुमाल निकालकर झलने लगे। कोई पंद्रह मिनट में शर्मा जी सचेत हुए। दोनों महाशय पछताने लगे। बहुत लज्जित हुए और शर्मा जी से क्षमा मांगने लगे। बहुत आग्रह किया कि गाड़ी पर बैठाकर आपको घर पहुँचा दें, लेकिन शर्मा जी राज़ी न हुए। उन्हें वहीं छोड़कर वह खड़े हुए और लंगड़ाते हुए घर की तरफ़ चले। लेकिन अब सावधान होने पर उन्हें विस्मय होता था कि मैं फिटन से कूद क्यों न पड़ा। यदि मैं एक बार झिड़क कर कह देता कि गाड़ी रोको तो किसकी मजाल थी कि न रोकता। अगर वह इतने पर भी न मानते तो मैं उनसे हाथ से रात छीन सकता था। पर खैर, जो हुआ वह हुआ। कहीं वह दोनों मुझे बातों में बहलाकर सुमन के दरवाजे पर जा पहुँचते तो मुश्किल होती। सुमन से मेरी आँखें कैसे मिलती? कदाचित मैं गाड़ी से उतरते ही भागता, पागलों की भांति बाज़ार में दौड़ता। गऊ का वध होते तो चाहे देख सकूँ, पर सुमन को इस दशा में नहीं देख सकता। बड़े से बड़ा भय सदैव कल्पित हुआ करता है। इस समय उनके मन में बारंबार यह प्रश्न उठ रहा था कि दुर्घटना का उत्तरदाता कौन है। उनकी विवेचना शक्ति पिछली बातों की आलोचना कर रही थी। यदि मैंने उसे घर से निकाल न दिया होता तो इस भांति उसका पतन न होता। मेरे यहाँ से निकलकर उसे और कोई ठिकाना न रहा और क्रोध और कुछ नैराश्य की अवस्था में यह भीषण अभिनय करने पर बाध्य हुई। इसका सारा अपराध मेरे सिर है।
लेकिन गजाधर सुमन से इतना क्यों बिगड़ा? यह कोई पर्दा नशीन स्त्री न थी। मेले ठेले में आती जाती थी, केवल एक दिन जरा देर हो जाने से गजाधर उसे कठोर दंड कभी न देता। वह उसे डांटता, संभव है दो चार धौल भी लगाता। सुमन रोने लगती, गजाधर का क्रोध ठंडा हो जाता। वह सुमन को मना लेता, बस झगड़ा तय हो जाता, पर ऐसा नहीं हुआ। केवल इसलिए कि विट्ठल दास ने पहले ही से आग लगा दी थी। निसंदेह सारा अपराध उन्हीं का है। मैंने भी सुमन को घर से निकाला तो उन्हीं के कारण। उन्होंने सारे शहर में बदनाम करके मुझे निर्दयी बनने पर विवश किया। इस भांति विट्ठल दास पर दोषारोपण करके शर्मा जी को बहुत धैर्य हुआ। इस धारणा ने पश्चाताप की वह आग ठंडी की जो महीनों से उनके हृदय में दहक रही थी। उन्हें विट्ठल दास को अपमानित करने का एक मौका मिला। घर पहुंचते ही विट्ठल दास को पत्र लिखने बैठ गए। कपड़े उतारने की भी सुध न रही। प्रिय महाशय, नमस्ते। आपको यह सुनकर असीम आनंद होगा कि सुमन अब दाल मंडी के कोठे पर विराजमान है। आपको स्मरण होगा कि होली के दिन वह अपने पति के भय से मेरे घर चली आई थी और मैंने सरल रीति से उसे उतने दिनों तक आश्रय देना उचित समझा जब तक उसके पति का क्रोध न शांत हो जाए। पर इसी बीच मेरे कई मित्रों ने, जो मेरे स्वभाव से सर्वथा अपरिचित नहीं थे, मेरी उपेक्षा तथा निंदा करनी आरंभ की। यहाँ तक कि मैं उस अभागिनी अबला को अपने घर से निकालने पर विवश हुआ और अंत में वह उसी पाप कुंड में गिरी जिसका मुझे भय था। अब आपको भली भांति ज्ञान हो जाएगा कि इस दुर्घटना का उत्तरदाता कौन है और मेरा उसे आश्रय देना उचित था या अनुचित। भवदीय पदम सिंह। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियाँ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।